हेलो एब्रिवन स्वागत है हमारे टैटेनियम एकेडमी यूटूब चैनल पे आज से हम लोग एक नया सेरीज आपके लिए स्टार्ट कर रहा हूं जिसका नाम है मॉक टेस्ट यह बेसिकल यह मॉक टेस्ट के रूप में आपको दिखाई देगा जिसमें हम लोग 25 कोस्टन पुछने की सभावोना हो सकती है और मेरी जो कोशीस रहेगी यह 25 कोस्टन से आपको Alearm कोश्टन के आसपास न कुशों का एंसर मैं आपको Aक्स्ट्रा नालइच के साथ एक्स्ट्रा फैट के साथ आपको बताने की कोशिस करो मैं आप यह बिसकली मॉक टेस्ट टि कीन इनका एकजाम अगर दे रहे हो तो इसी के basis पर इस mock test को तयार किया गया है और यह सारे mock test बहुत important question के साथ आपको दिखने को मिलेंगे इसमें क्या-क्या cover किया गया है इसमें आपको legal cover करेक किये गया है इसमें आपको constitution पूरा cover किया गया है ठीक है साथी साथ इसमें आपको reasoning क questions चांब को देखने को मिलेंगे इसमें आपको English के questions देखने को मिल जाएंगे और plus static GK static gk भी दिखने को मिलेगा और plus gs भी आपको दिखेएगा ठीक है gk gs जिसको बोलते है तो यह सारे persons को cover करने ही कोशिस किया हूँ और कुछ persons आपको English को भी उसमें दिखने को मिल जाएगा math के कुछ persons सायद ना रहे math का question मैं डालने की कोशिस नहीं किया हूँ तो बाकि अगर आगे होगा तो math के कोशन उसमें एका question डाल कर आपको practice करवाया जा सकता है तो चलिए वीडियो को start करते हैं बिना किसी दे रिके और एक बार सभी लोग वीडियो में बने रहे हैं एक बता दू कि एक वीडियो में तीन से चार वीडियो दिने की कोशिस करूँगा और यह night 10 बजे रात के 10 बजे इस वीडियो को आपको यहां पर देखने को मिलने वाला है तो सभी लोग वीडियो में बने रहा ना जब भी होगा तो आपको मौर्निंग में नोटिफिकेशन दे दी जाए कि आज वीडियो जो अपडेट होने वाला है तो आप उसको देख लेना चलिए आज का जो पहला कोश्चन से है पहला कोश्चन को समझेगा Constitutions का ये कोश्चन से है One of the most important question है तो जैसा कि आपको पता होगा कि right to property को remove किया गया है fundamental right से तो बते ये किस amendment कि थो इसे remove किया गया था बते ये जल्दी से इसका answer बते इसका answer क्या होना चाहिए तो इसका जो correct answer होगा वो ओप्सन नमबर ये 44th amendment ठीक है कब हुआ था 44th amendment हुआ था 1978 में 1978 में 4th amendment हुआ ठीक है अब इसके साथ ही 44th amendment की जब नाम आई है तो हम लोग कुछ details में और देखेंगे 44th amendment से related और कुछ points को देखेंगे 44th amendment में हुआ क्या क्या था एक तो आपको right to property जो था article 31 में था ठीक है right to property जो पहले था वो article 31 में था जिसको आप shift करके shift करके इसको 300A में बना दिया गया और ये legal right हो गया ठीक है ये क्या हो गया legal right हो गया तो right to property जो पहले fundamental right था आप उसको 44th amendment के बाद इसको legal right बना दिया गया है इसके बाद कुछ article 352 में काफी changes देखने को मिले हैं किस article में article 352 में काफी changes देखने को मिले हैं तो जैसा कि आपको पता होगा अगर तीन आटिकल होते है emergency से related पहला होते है 352 दूसरा होता है 356 और तीसरा होता है 360 इस सारे important points से ध्यान से सुनते रही है गसित 52 में आपको national emergency की बात की गई है ठीक है और 356 में आपको state emergency की बात की गई है और 360 में आपको financial emergency की बात की गई है यह तीनों article काफी important है आपको याद होना चाहिए तो आटकल 352 में पहला जो changes आया था वो क्या changes आया था कि armed rebellion internal disturbance word को ठीक है internal disturbance word को change कर दिया गया यानि यह shift कर दिया गया हटा दिया गया और इसके जगा एक नया word लए गया जिसका नाम है armed rebellion ठीक है armed rebellion एक नया word लए गया अब यहाँ पर एक questions आपके दिमाग में ही होगा कि internal disturbance और armed rebellion है क्या मुझे समझ में नहीं आ रहा है तो एक चीज़ मैं आपको बता दू कि जो भी emergency लगती है वो किसके दोरा लगाया जाता है तो emergency जो लगाया जाता है वो president के दोरा emergency को लगाया जाता है किसके दोरा president के दोरा और process है लेकिन basically तो पर देखा जा तो president emergency को लगाता है तो प्रेशिडेंट जो इमर्जेंसी लगाएगा तो उसको इमर्जेंसी लगाने के कुछ न कुछ ग्राउंड चाहिए किस ग्राउंड पर इमर्जेंसी लगाएगा तो इसके तीन ग्राउंड है पहला जो ground इन्हों ने लगाया है जो ground constitution में पहला है war है दूसरा जो ground है external aggression ठीक है दूसरा जो ground है वो कौन है क्या है external aggression है और तीसरा जो है arm rebellion arm rebellion तीसरा वड़ है तो यह जो arm rebellion वड़ था पहले इस जगह पर internal disturbance वड़ हुआ करता था अब इसको अटा के arm rebellion कर दिया गया है यानि कि president जो है यही तीन ground का दार पर नेस्तन इमर्जनसी लगा सकता है war हो गया, external aggression हो गया और arm rebellion हो गया है ठीक है यह बहुत important point है इसको ध्यान सा समझेगा इसके अलाबा और कुछ changes हुए है इसके अलाबा और क्या changes हुए है एक changes यह हुआ कि president जो article 352 लगाएगा जो president जो article 352 के तरू नेस्तन इमर्जनसी लगाएगा उसके लिए council को ठीक है उसके लिए council को यानि cabinet को क्या होगा लिखित रूप से president को देना होगा कि अगर आपको अगर आपको देश में नेस्तन इमर्जनसी लगाना है तो नेस्तन इमर्जनसी लगाने के लिए पूरे cabinet को लिखित तोर पे president को देना होगा तभी president जो है इमर्जनसी लगाएगे एक changes यहाँ पर हुआ अब जो है लिखित रूप से यानि कि return होना चाहिए तभी जाकर president इसको नेस्तन इमर्जनसी को लगा सकते है इसके अलाबा एक changes और देखने को मिले है कि अगर माल लीजिए आज के date से इमर्जनसी लागू हो गया ठीक है council ने cabinet लिख कर दे दिया कि भाई president आप जो है इमर्जनसी लगाईए और president ने क्या होगा इमर्जनसी इंपोस कर दिया कि पुरे देश में आज से इमर्जनसी लागू हो गया है लेकिन उसका भी एक rule ये है कि इमर्जनसी लागू करने के एक महीने के अंदर कितने अंदर गए एक महीने के अंदर दोनों सदन से यानि लोग सभा से और राज सभा से इसको पास करवाना होगा और भी special majority से चीक है special majority से आपको इसे पास कराना होगा ये काफी important point है याद अखिएगा लोग सभा और राज सभा दोनों सदनों से special majority से इसको पास करवाना होगा लेकिन अगर by chance लोग सभा या राज सभा किसी एक में से पास नहीं होता है या फिर दोनों में से पास नहीं होता है तो यह emergency है जो स्वता है एक महीने बाद समाप्त हो जाएगा ठीक है एक महीने बाद यह emergency स्वता समाप्त हो जाएगा ठीक अब यहाँ पर एक question और यहाँ पर फिर यही प्रोसीजर अपनाना होगा लोग सभा से पास कराइए राज सभा से पास कराइए वह भी स्पेशल मेजोरेटी से इसे पास होना चाहिए बहुत ध्यान से आटिकल यहां से पूरे आटिकल 302 को समझा दूगा बहुत तफेस्ट आटिकल में से इसे माना जाता है और बिल्कुल डीटेल में समयाने की कोशिस कर रहा हूं तो यहां पर पता चलिया हो कि एक बार आपको इमर्जेंसी लगा दिये तो आपको छे मन तक रहेगा छे मन बार फिर उसे दोनों सदनों से स्पेसल मेजोरेटी से उसे पास करवाना होगा अब इसकी अब लगाने वाली बचा ही नहीं है वो कंप्लीट हो चुगा है जो प्रोब्लम तो सॉल्व हो गया है तो प्रेसिडेंट क्या होंगे जब मन तव इमर्जेंसी को हटा सकते है पहला पॉइंट दूसरा ये नियम है कि सधारन बहुमत से लोग सभा में इसे पारिद करके हटाये जा सकता है यहा ठीक है अब यहां पर दो तीन पॉइंट और याद रखना कि अभी तक इंडिया में तीन भार नेस्तन इमर्जेंसी लगा है पहला लगा था नैंटीन सिक्टी टू में ठीक है यह सारे पॉइंट जो मैं बोल्राउस को लिखते चले जाओ अगर नहीं पता है तो लिखते च किया था 1971 में और तीसरा जो 1975 में जब अलावाद हाई कुट यह कर दिया था कि इंडरा गांधी का जो 6 साल तक कोई भी constitutional पोस्ट पे चाया फिर गॉवर्मेंट पोस्ट पे वो काभीज नहीं रह सकती है तो उन्होंने इसका दरुप्यों किया था इमर्जेंसी लगा कर और स सारे सिस्टम को हिनों ने चेन कर दिया था तो यह तीन पॉइंट से भी याद रखने की जवरत है ठीक है इसके अलावा एक चीज और यहां से पूछता है कि 1975 में जो इमर्जेंसी लगा ता उस समय प्रेजिडेंट कौन थे तो उस समय जो प्रेजिडेंट थे फौकरुदी लिए प्रेजिडेंट थे अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और समयने की कुषिस किजिएगा जो मैं बता रहा हूं यहां पे कुछ और यहाँ पर दो आर्टिकल याद रखने आर्टिकल 358 और 369 आर्टिकल 358 और 369 में क्या दिया गया है कि फंडामेंटल राइट जो होगा इमर्जेंसी के समय सस्पेंड रहेगा आर्टिकल 19 ठीक है इस फोड़ी आर्टिकल जो 19 होंगे आर्टिकल 19 जो होगा वो इमर्जेंसी के समय सस्पेंड हो जाएगा यह आर्टिकल 358 में लिखा गया है कि प्रेजडेंट चाहे तो प्रेजिडेंट चाहे तो सारे को सस्पेंड कर सकता है एक्सेप 20 एंड 21 तो 358 में लिखा है कि इमर्जेंसी के समय आर्टिकल 19 को सस्पेंड कर दिया जाएगा और 369 में लिखा है कि प्रेजिडेंड चाहे तो इमर्जेंसी के समय पूरे फंड़ामेंड रहेग को हटा सकता है 20X को छोड़ कर ये points भी है जो आपको याद होने चाहिए ये भी important points से आपको पता होने चाहिए इसके लबा कुछ changes और हुए थे 44th amendment में और क्या changes हुए थे तो एक changes ये हुआ था कि लोग सभा ठीक है लोग सभा पलस राजय बिधान सभा ठीक है लोग सभा पलस राजय बिधान सभा का जो time period था वो 6 साल कर दिया गया था उसको हटा के फिर से 5 साल कर दिया गया कब 44th amendment में इसके लबा एक changes और देखने को भी ये थे प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट सिलेटेड अगर कोई भी निर्वाचन समन्दी कोई मामला होगा ठीक है तो वैसे situation में इसका जो solve करने का जो अधिकार दिया गया था दिया गया है वो दिया गया है supreme good को ठीक और एक changes और इसमें आया था कि quorum के लिए quorum के लिए 1 by 10 होना ज़दी है quorum क्या होता है कि quorum होगा 10 होगा तो कम से कम 10 लोग होगे तभी सदन की करवाई शुरू की जाएगी बने था सदन की करवाई क्या होगी बंद रहेगी तो यह सारे point था इससे कितने question मैं समझाने की कोशिस किया आपको समझ में आ गया होगा चलिए अगले questions पर आते question number 2 fundamental duties were incorporated in the Indian constitution in which year बते इसका answer क्या होगा discussion का जो correct answer होने वाला वो 1976 होगा ठीक है fundamental duties को लाया गया था 1976 में कीस amendment में तो एक amendment था 42nd amendment याद रखेगा इस amendment को 42nd amendment को याद रखे 42nd amendment 1976 को किया गया था ठीक है 42nd amendment में जब इसको add किया गया था तो उससे में total कितने fundamental duties है 10 थे अभी current में कितना है तो current में एगारा है एक extra add का भुआ तो यह हुआ था 86th amendment जब हुआ था 2002 में उससे में इसे add किया गया था यानिकि एगार हो गया था अच्छा यह 42nd amendment में जो 1976 में जो add किया गया था यह किसके कहने पर हुआ था किसके recommendation पर तो एक स्वाण सिंग नाम की committee थी स्वाण सिंग कमिटी के कहने पर इसे add किया गया था 42nd amendment को यह भी याद रखिएगा अब यह 42nd amendment जो fundamental duties है यह कहां पर है तो यह part 4a में है तो आर्टिकल याद रखिएगा 51nd ए article 51nd में add किया इससे लिट फंडांडमेंटल ल्यूटिस और questions क्या बन सकते है एक question आपको यह बनेगा कि यह fundamental duties कहां से लिया गया है तो यह रसिया से लिया गया है fundamental duties कहां से लिया गया है रसिया से लिया गया है जी हाँ और fundamental duty जो होता है यह सिर्फ applicable किस पे तो होता है तो citizens पे होता है only applicable to citizens और यह जो होता है non-inforcible होता है non-inforcible का मतलब यह होता है कि माल लिज़े आप किसी fundamental duty को follow नहीं कर रहे हैं तो ऐसा नहीं हो कि आप पे फायार कर दिये जाएगा आपको jail में डाल दिये जाएगा नहीं लेकिन जो 11 fundamental duties है अगर उस पे government law बना देती है किसी एक पर चाहिकी all पे तब आप अगर उसको नहीं मानते हैं तब जाकर आप उस पे क्या होगा आप पे मुकदमा चल सकता है अच्छा 86th amendment में एक question ये भी पूछा है कि जो एक add किया गया था वो क्या किया गया था उसमें ये add किया गया था duty of all parents and guardians to provide education his children between 6 to 14 years जो एगर हमे fundamental duties में ये add किया गया था उसका क्याना था कि हर parents को और guardians को अपने बच्चे को 6 से 14 साल के बच्चे को education provide करना compulsory है यही हुआ था आपको 86th amendment में तो यहां तक सारे questions clear होगा चलिए एक ये number है इस number को note down कर लिएगा इससे एक number पर whatsapp group बना हुआ है LLB entrance examination के लिए अगर आप join होना चाहते हो तो इस number पर को message करना है आपका क्या नाम है आप किस university को target किये हो और आपको इस group में add होना है वहाँ पर लिख देना है तो आपको एक link provide कर दिया जागा जिसमें group में add कर दिया जाता है जिसका pdf इसका pdf भी आपको वही पर मिलेगा साथी साथ बच्चियों ने आपस में बात करके अपने question को solve करते है अपने doubt को solve करते है तो एक special platform के रूप में दिया गया है जो पिछले साल भी एक काम किये था और इस साल भी एक काम कर रहा है तो इसके लिए आप इस number पर message करके आप whatsapp group में join कर सकते हो चलिए तीसरे questions पर आपके question नमर 3 है In which of the following general elections electronic voting machines were used the first time बते हैं इस questions का answer क्या होना चाहिए तो इस questions का जो answer होने वाला वो 9082 होगा ठीक है यहाँ पर थोड़ा सा confusing questions से आपको देखने होगे मिलेगा यहाँ पर general elections की बात की गई है जब भी general elections आपको word use होगा तो आपको 9082 ही करके आना है तीक है अगर general election word नहीं होगा तो फिर को यहाँ होगा लेकिन जब भी general elections आपको word यहाँ पर use हो रहा है तो 9082 ही use करके आना है चलिए अगले questions पर आते है question नमर 4 है The President of India can nominate to the Rajasawa कितने members को nominate करता है President Rajasawa में बताइए आपके exam के यही standard है यही standard के questions आपको exam में पूछा जाएगा यह सारे questions easy नहीं है आपने जरूर एक दो बार पढ़ लिया तो आपको easy लग रहे होंगे या फिर पहले एक बार preparation आपने किया हुआ इसका questions उन्हों बच्चों के लिए जो अभी प्रिपरेसर ने start किया है बिल्कुल उनके लिए easy नहीं होगा इसका answer होगा 12 members को इन्हों नमिनेट किया है अच्छा यह बताइए कि यह जो 12 members को nominate करने वाला जो system में किस country से इसे borrow किया गया है बताइए इसका answer क्या होगा किस country से इसे borrow किया गया है तो यह borrow किया गया आपको Irish Constitution से इसको borrow किया गया है यह सारे points जो है आपको पता होगा है ठीक है आर्टिकल 79 में क्या है तो आर्टिकल 79 में आपको Parliament की बात की गयी है किसकी बात की गयी है तो पार्लेमेंट की बात की कही है, पार्लेमेंट में दो सदन होते हैं, एक होता है लोग सभा होता है, एक होता है राजय सभा होता है, ठीक है, चलिए, Question number 5 की बात करेंगे, The Constitution names our country as भारत, आर्याबरत, हिंगुस्तान, इंडिया, डेट इस भारत, बते इसका answer क्या होगा, यह option number सुच कर रहे होंगे, ठीक है, को दिख करते हैं, चलिए इस questions है, The Bill of Right and Judicial Review are features are borrowed from which of the following country, which of the following country constitution, ठीक है, यहाँ पर दिख नहीं रहा है, इसको मैं हटा तो नहीं सकता हूँ, फिलाल पे, तो manage करना है आपको, इसका answer होगा, USA होगा, ठीक है, अब यहाँ पर USA से और क्या क्या लिया गया है, तो एक तो आपको fundamental right USA से लिया गया है, दूसरा आपको लिया गया है, independence of judiciary, independence of judiciary लिया गया है, तीसरा जो लिया गया है, removal of supreme court and high court judges, ठीक है, और क्या लिया गया है, तो और लिया गया है, प्रेजडेंट जो हता है, एक्सेक्यूटिव होता है, यह भी लिया गया है, प्रेजडेंट इज एक्सेक्यूटीव हेड ये भी कहां से लिया गया तो USA से ही लिया गया है इसके लाभा और के लिया गया है हाँ एक लिया है ये वाइस प्रेजडेंट जो होगा एक सोफिसियो चीयर्मेंट होगा एक्स ओफिसियो चीर्मेन वह राज्य सभा ठीक है तो यह चार पांच चीज लिये गए हैं यह जो इंपोर्टेंट आपको याद होने चाहिए एक तो फटना मेंटल राइट एंडिपेंडेंस और जूडिसरी रिमूबल अब सुप्रीम कोट और हाई कोट जाजिट प्रेजि जो होता है एक्स ओफिसियो चेर्मेन होता है राजसभा का उस अधी साथ बील ऑपर एट और जो डिसली यह भी उएसे से ही लिया गया है चलिए अले कोश्चन पर आपने कोश्चन नुमर सेवन एटज्ज ऑपे हाई कोट केन रिजाइन फ्रोंर इज हर ऑफिस भाइ रैटिंग तो हाई कोट जजव पंगर अपने रीजिनेशन देना होग तो हो रीजिनेशन लेटर किसको देगा बत म Mir dream जी हाँ प्रेजडेंट को देगा बिल्कुल सही है फ्रेजडेंट को देगा ठीक है अच्छा आप यहां पर हाई कोड के जर्ज़स को अप्वेंट कौन करता है तो अप्वेंट भी प्रेजडेंट करता है कौन करता है लेकिन किसके सलाह पर याद रखेगा Chief Justice of India प्लस Governor Governor of Concerned States इसी के सलाप पर इसके सलाप पर प्रेजिटेंट जो है High Court Judges को अपॉइंट करता है अच्छा High Court Judges का ओध कौन दिलवाता है ओध जो दिलवाता है वो Governor के द्वारा इससे ओध दिलवाई दिये जाती है ठेक है अच्छा इसके इलिजिबिटी क्या है अगर आपसे पूछ दे जाए अब खतम ही कर देते हैं अगर इतना कोशन्स आया है तो तो पहला होगा है कि इसमें Indian Citizen होना चाहिए Indian Citizen आपको होने चाहिए दूसरा होगा Advocate होने चाहिए आपको High Court में 10 साल तक 10 साल तक आपको High Court में Advocate होना चाहिए और तीसरा जब को जुडिसेरी लेबल पे आपको काम करना चाहिए कम से कम 10 साल के लिए याद रहे कि किसी भी High Court में आपको 10 साल तक Advocate हो या फिर कहीं पर जुडिसेरी वर्क कर रहे होगा आपको पिछले 10 सालों से ठीक है इसके लवाए कोश्चन सापको यहां पर यह भी बन जाता है जो रिटायर जज होते हैं ठीक है रिटायर जज आपको High Court जो होते हैं वो किसी अधर High Court में या फिर Supreme Court में प्रैक्टिस कर सकते हैं इसका मतलब यह नहीं होता है कि जिस आप जिस High Court से रिटायर में उस High Court को छोड़कर किसी अधर High Court या फिर Supreme Court में प्रैक्टिस कर सकते हैं सिर्फ उस High Court में आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं यह सारे पॉइंट्स को धियान में रखेगा जो जे एक पॉइंट्स बहुत इंट्रेस्टिंग बना रहा हूँ चलि अगला कोश्चन्स है पुरुष सुक्ता इसे हिम फ्रों वीच वेदा अतर वेदा यजूर वेदा रिग वेदा या फिर साम वेदा यह कोश्चन्स में बताया हूँ पुरुष सुक्ता जो है रिग वेदा स्लेटेड है रिग वेद के दस्वे मंडल स्वे जैसे आपको पता हुआ रिकवेट के दस्वे मंडल में चार वर्न के बारे में चर्चा किया गया है वे चार वर्न क्या क्या है तो पहला है ब्रामन है दूसरा क्या है छत्रिय है पहला है दूसरा है छत्रिय है तीसरा क्या है तीसरा है आपका वैस्य है और चौथा क्या है? चौथा आपको सुद्र है तो ये रडिग्वेट के दस्वे मंदल से इसकी चर्चा हमें की गई है और इसकी जनकारी हमें चार वर्ण के बारे मारे हैं ब्राह्मन, छत्रिय और सुद्र और वैसे ये questions काफी important है static GK का questions है, very very important question में से एक है चले अगले questions पर आते है, question number 9 है बते हैं इसका answer क्या होना चाहिए? Lothal of prominent city of the ancient Indus Valley civilization is situated in which of the following states Lothal जो है Indus Valley civilizations का एक prominent city के नाम में इसे जाना गया था बते हैं लothal फिलाल किस राजय में अभी है तो Lothal जो है गुजरात में, option number यह होगा लothal जो है गुजरात में है अब यहां से आपको स्टेट से क्या क्या question पूछेगा पहला आपसे पूछेगा हडपा हडपा कहां पर है, तो यह पर है पाकिस्तान में है ठीक है? इसके लाँ आपसे पूछेगा मुहेंजो दारो ठीक है, मुहेंजो दारो मुहेंजो दारो कहां पर है, यह भी पाकिस्तान में है इसके बाद आपसे पूछेगा चनहु दरो यह सारे point जो है, बहुत इंपोर्टेंट है बहुत details मता रहा हूँ, चनहु दरो भी पाकिस्तान में है धौला वीरा आपसे पूछेगा धौला वीरा, जहां पर streamlined drainage system था यह कहां पर है, यह भी गुजरात में है ठीक है, इसके लब आप रंगपूर रंगपूर भी आपको कहां पर है गुजरात में है, ठीक है इसके लब आपसे पूछेगा काली बंगन काली बंगन आपसे पूझा जा सकता है काली बंगन कहां पर है तो काली बंगन जो है राजस्थान में है कहां पर है राजस्थान में है यह सारे पॉइंट्स को नो डाउन गर के याद कर लिना उसके बाद आपसे पूझेगा आलम गिरपूर यह सब पूछते हैं, पूछेगा है, प्रिबियस एर पेपर से कर देखिएगा, तो पूछेगा है, आलंगीरपूर कहां पर है, यूपी के मेरट में है, ठीक है, यूपी के मेरट में है, इसके लब आपसे, एक लास्ट आपसे पूछेगा, बनावली, बनावली कहां पर है, तो यह हर्याना के हर्याना में है ठीक है और एक आपसे पूछेगा आपसे last जो पूछ सकता हुए रोपड रोपड कहां पर है तो यह है पंजाब में तो यह कुछ important sites है जो इंडर्स वैली civilizations का जो important है और किस राज में यह सारे है या फिर किस country में है, तो यह सब पूछा जा सकता है, अहडपा, मुहजोदर और चलूदर यह पाकिस्तान में है, और यह सारी कुछ गुजरात में है, कुछ राजस्तान में है, कुछ यूपी, कुछ हर्यान, कुछ पंजाब, ठीक है, चलिए, अगले questions पर आते हैं, question number 10 है, who among the following was the first scholar to decipher the Ahsoka edits, Ahsoka edits, बताई इसका answer क्या होगा, तो इस questions का जो correct answer होने वाला है, जेम्स प्रिंसेप, ठीक है, तो जेम्स प्रिंसेप ने पहला बार Ahsoka के edits को पढ़ने की उपढ़ पाया था, ठीक है, कब पढ़ा था, तो 1837 में, लेकिन यहाँ पर एक question आपसे यह पूछेगा, कि Ahsoka edits की founder कौन है, इसकी खोज किस ने किया था, तो इसको किया था, इसका नाम था fanth layer, ठीक है, spelling मुझे भी नहीं पता है, मैं लिख दे रहा हूँ fanth layer, ठीक है, pottery fanth layer करके कुछ नाम था, जो 1750 में इसकी खोज किया था, ठी आपके exam में जहां से पूछते है, Ahsoka के father का नाम क्या था, तो Ahsoka के father के नाम था, बिंदुसार था, Ahsoka की mother's का जो नाम था, वो था सुभाद्रांगी, सुभाद्रांगी, Ahsoka के कुछ एक son था, उसका नाम महेंद्र था, महेंद्र, और उसकी बेटी थी, डाउटर, जो संग्यमीत्रा थी, जिसको बुद्धिज्म का परचार करने के लिए, ये दोनों के बेजा गया था, कहां पर, स्रिडंका बेजा गया था, और कलिंग विज का लेक्स, इसकी हमें जनकारी मिलती है, कलिंग के बारे में, ये अगले कॉस्चन पर आते हैं, who had been appointed as the new president of Fikki, करेंट अफिर्स का कॉस्चन से, इसका एंसर बताईए, ये मैं पढ़ा चुका हूँ, इसका जो एंसर होगा, सुबरकान पंडा होगा, इन्होंने किसको replace किया है, ति इनोंने replace किया है, और Sanjeev Mehta को, ठीके, इन्होंने Sanjeev Mehta को इन्होंने replace किया था, किसको Sanjeev Mehta था, इनोंने replace किया था, और फिककिक आप से fullform पूछा जा सकता है, इसका जो fullform होता है, federation of Indian, federation of Indian chambers of commerce and industry. ठीक है इसका फुल्फब आपसे पुछा जा सकता है चलिए अगले क्वेश्चन पर आता है क्वेश्चन नमर 12 रिसेंटली बेंजामीन नेतनियाहू है डी री अपॉइंटे अज प्राइम निस्टर ऑप इसरेल इस बिलॉंग टू वीच पाटी बताई इसका एंसर चलिए तो इसका जो एंसर होगा लिकूड पाटी तो आपको पता होगा कि फिर से जो है बेंजामीन नेतनियाहू इसराइल के प्राइम निस्टर बने है और यह लिकूड पाटी बिलॉंग करता है अगर आपसे पूछाएं कि प्रेसिडेंट कौन है इसराइल का तो आपको ब इसाथ खर्जुक जो यहां के प्रेजिडेंट है और यहां से आपके करेंसी के बारे में पूछता है कहीं कहीं इसका जो करेंसी होए नियू सेकल क्या है नियू सेकल यह सारे पॉइंट को नो डाउन करते जाना एक आपको कॉपी बनालो जहां पर 25CQ जो सॉल्व कराता उस कि ने एमडी और जो चेयर्मेंट बनकर आया है उनका नामें वियर कृष्ण गृपता इसका करेंसर होगा ठीक है वियर कृष्ण गृपता चलिए Southern most point of India is तब को पता होगा North, South, East और West ठीक है यह वाला पाट तो जहोँ है नीचे वाले साउथ वाले जो पाट है Southern most point किसको बोले जाता है जो लोग कन्याकुमारी सोच रहे हैं वो बिल्कुल गलत है इसका होगा इंद्रा पॉइंट होगा देखो यह भारत का South वाले पाट है यह वाला पाट तो कन्याकुमारी है ठीक है यह जो पाट है यह तो कन्याकुमारी है लेकिन यहां पर आपको अंडमान भी आपको Southern most part पर अंडमान को माना जाता है यही पर आपको इंद्रा पॉइंट देखने को मिलेगा और कहा है ऍंड्राम, जो की कहा पर है लडाख में है इंद्राद कॉल अगर आप से इस्टेंड पूछा तो आपको बोलना तो एक कीवा तोब। चल पर्देश में है अगर आप चैनल पूछे का इधर वाले तो इसको बोना है गोहर मोती कहां पर है गुजरात में है तो वेस्टर्ण हो गया तो आपको याद होने चाहिए इस टैप यह कोश्चन सभी एकजाम में पूछ सकता है चलिए आगे अगले question पर आते है What is the total length of Indian cost line India cost line का total length क्या है तो याद करने वाला question है static questions है याद होगा तो ठीक है नहीं तो बताईए इसका answer क्या होना चाहिए तुक्का मारो अगर सही हो जाए तो ठीक है 7516 option number 20 का correct answer होगा ठीक है 7516 जी हाँ इसमें भी cost line सिर्फ ये वाला portion mainland को जोड़ कर पलस इधर वाले जो portion आपको होगे अंड़मार वाले उज़ारों के लक्ष दीप वाली है सारे add करके निकाला गया है जी हाँ 7516 तब जाकर होगा अब बताई international military tribunal का headquarter कहां पर है headquarter of international military tribunal is इसका जो अप्शन नमर डी होगा नूरेंबर्ग नूरेंबर्ग में आपको international military tribunal का headquarter देहने को मिल जागा बताई ISO का आपने हमेशा नाम तो सुनते होगे लेकिन ISO का full form होता क्या है जराई यह बताई है ISO का full form क्या बताई है बताई है कुछ computer के questions भी डालूँगा next topic से next mock test में कुछ computer questions भी डाल दूँगा धिरी धिरे करके आपको करीवन करीवन 5-4000 से 5000 questions करा दूगा और सारे standard level questions होगा और उससे क्या होगा 4000 से आपको 2-3 गुर्णा एक्स्ट्रा पढ़ा होगा यानि एक questions से आपको 3-4 questions answer दिलवाने के मैं questions करता हूँ इसका जो answer होगा international organization for extendization option number C होगा ठीक है option number C इसका correct answer होगा आइसो का आपसे नाम सुनते होगे लेकिन आपको याद हो जाना चाहिए कि international organization for extendization इसका full form होता है चलिए आप बताईए European Union का headquarter बताईए क्या है इस टाइप पे questions आपको पूछते है examine previous year paper अगर विश्वास थे तो देख ले ना इस टाइप पे questions पूछे गया है WHO का पूछा गया था बहुत तरह से पूछा जाता है इसका जो answer होगा Brussels होगा option number B ठीक है Brussels बिल्कुल सही चलिए आई अगले questions पर आते है the chairman other members of the copyright board shall hold the office for a period of बताईए chairman और या फिर other members जो होता है copyright board के वो कितने दिनों तक office को attend करके रखते है जी हाँ 5 साल के लिए बिल्कुल सही option number यह इसका correct answer होगा आई अगले questions पर आते है which of the following is a not an intellectual property law तो trademark होगा patent होगा design होगा यह नहीं होगा तो इसका जो answer होगा option number A होगा ठीक है custom acts 1962 और यह date याद रखना ठीक है यह जो year दिया हुआ है कि ट्रेडमार्क एक कब है 1999 में यह था patent act 1970 में यह था design act कब है था तो 2000 में यह था इसका जो answer होगा यह हो जागा ठीक है चलिए और है इंचलेक्च्वल प्रोपर्टी Dream मनाते हैं इंचलेक्च्वल प्रोपर्टी डे का बनाते हैं जाता है अब गल्ती से आपने उसको समझके किसी और को murder कर दिया तो ऐसा नहीऄ है कि आपने उसका murder कर दिया तो आप पर charges नहीं होगे, जो charges आप किसी एक को murder करने जा रहे है ते वही charges सैम आप पर लगेंगे, transfer कर दिया जाएंगे उसके वाले charges आप पे लग जाएंगे मालने जए A और B के में दूसमन ही है A ने murder करने के अभी को murder कर दिया C को तो यहसा नहीं है कि इस पे कम charges लोगे जो B को मारता जितना charges उतना लगते उतना ही C को मारने पर उस पे charges लगेंगे और इसकी जो चर्चा की गई है वो की गई है आपको section 85 में एक मिनट section 85 में है section 85 है या भी 301 होगा यस 301 होगा बिल्कोल बिल्कोल मैं खुद confused था माप कीजेगा इसका जो answer होगा 301 होगा option number C ठीक है option number C होगा जी हाँ option number C होगा ठीक है तो डॉक्टराइन और ट्रांसपर्ट में लाए जो है 85 sections नहीं होगा 301 होगा बिल्कोल सही है चलिए अगरे questions पर आते question number 23 sexual intercourse with a girl under dash is raped even if she had given her consent तो sexual intercourse किसी girl के साथ जो 18 साल की कम उमर की अगर कोई लड़किया है उसके साथ sexual offense किया जाता है अगर वो consent दे भी दे जाती है तो उसको as a rape के तरह रखा जाएगा ठीक है ऐसा माना जाता है कि उसके जो समझने के लिए उतनी liable नहीं थी जिस कारण से आपके उसके साथ जबरदस्ति किया है और इस कारण से इसे rape के अंतर गत रखा गया है 18 साल इसके अंसर होगा है 18 years चले लिए questions नहीं आते हैं ए रजिस्टर जियोग्राफिकल इंडिकेशन सेल भी वैलिट फॉर पते हैं इसका एंसर क्या होगा इसका जो एंसर होगा 10 साल तो जैसे कि आपको पता होगा कि GI Act जो आया था ठीक है GI Act जो आया था वो कब आया था तो 1999 में और ये came into force ये कब से काम करना सुरू किया है तो ये काम करना सुरू किया है आपको 15 सितंबर 2003 से ठीक है पंदर सितंबर 2003 से और पहला जो GI Tag दिया गया था किसको दिया गया था तो दार्जलिंग टीको ठीक है पहला जो GI मिस्टर ऑफ इंडिया है सेलिबरेटिंग डैस नेशनल वोटर्स डे ऑन 25 जनुवारी दौर्टेश तो 25 जनुवारी 2020 को आम लोग नेशनल वोटर डे मनाते हैं तो यह कौन से एडिशन इस बार मनाया गया है तो यह जो मनाया गया है आपको 13th एडिशन ऑप्शन नमरर सी होगा ठीक है और इस साल का जो थीम है यह भी आपको याद होने चाहिए कि है नतीं टींग है कि पहले भी मैं बता चुका हूं और हमेशा बताता हूं I vote for your I vote for your तो यह इसका थीम है यह important questions थे आपको याद होने चाहिए तो यह रहा total 25 questions जो आपको मैंने cover करा दिया हूँ अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को सभी लोग लाइक कीजेगा चैनल से पहले ही बार जुने तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक्यू सो मच जैने